नमस्कार दोस्तो, मेरा नहिंए बीजयकुमार, आप देख रहे हैं कोमिक्स बिटयारा चैनल को, दोस्तो हम लोग कोमिक्स पड़ए थे सोने के लिए, जो कि बाक्यलाल की कोमिक्स है, इसका पहला BEA मैं अपने चैनल पर अब्लोड कर दिया है, पहले पार्ट में, मैं इस کॉमिक्स को 21 रस तक गवल कर दिया था. अब इस पार्ट में इसके आगे कहनी को सुरू करते हैं. धीरे से جाना बगियन में भावरा धीरे से जाना बगियन में धीरे धीरे बीना सोर किये पीछा करना होगा ताकि डाकों को पता ना चले कि हम उनके पीछे हैं अब ये कौन है भाई भगवन तू अब तो आजा राख्षस पापी तर से मुखडा दिखा जा मन की मुराग पूरी हो जाए ऐसा वर दे जा दिल डुपा हम आ गए भगत का परनाम सिवकार करे भगवन अईस्वान भववत्स कहो क्यों बुलाया हमें वर्दे भगवन मांगो बच्चा क्या मांगते हो अब इस सूल पर एक टाक पर खड़ा होकर एक साथ तक मैंने आपकी तपस्या की है तो कम सकम अमर्दा का वर्दान तो दे ही दे बेटा अगर तुम इस सूल के नोग पर बैटका भी तपस्या करते तो भी तुमारी ये इच्छा पूरी नहीं होती जो इस दुनिया में आया है उसे तो जाना ही होगा कुछ और मांग लो कोई सूल के नोग पर बैट जाता तो मेरा क्या होता मजाग करते हैं भगवन अच्छा यही है वर्दान दे दे कि मेरी मिर्टू किसी सस्तर से ना हो हम ये वर्दान भी नहीं दे सकते हैं ब्रह्मा जी ने तुम्हारे किस्मत में मेरे तु हत्यार से ही लिखिये है वो तो हम नहीं बदल सकते कुछ और मांग लो अब बचा ही है अब बचा ही क्या मांगने के लिए एक चीज मांग सकता हूँ ठीक है वस कुमारी ये इच्छा हम पुर्द कर सकते हैं सिउजी ने मन चहां वर्दान पाकर राक्षस दिलरुबाद चल पड़ा हाहाहा मैं आ रहा हूँ मनिस्ट का बिनास करने प्रन्तु उससे पहले मैं अपनी दुखबरी कहानी सुनाऊंगा मेरे माबाप मेरे पैदा होने से पहले ही मर गए थे मेरे नाना ने मेरा नाम दिलरुबा रख दिया क्योंकि मेरे पीता जी मेरी मा को इसी नाम से बुलाते थे प्रन्तु ये नाम मेरे लिए अभी साथ बन गया लोग मुझसे ड़ने के बजाए मुझ पर हसने लगे मैं राक्षा सूँ मैं तुम सब को खा जाँगा जब तेरे माबाप तेरे पैदा होने से पहले मर गये थे तो तू पैदा कैसे हुआ राक्षा सूँ में ऐसा हो जाता है मैं पूरी मनुसे जाती से अपने अपमान का बदला लेना चाहता हूँ अब मेरे पास सियुजरी का दिया हुआ ऐसा वार्दान है जिसके कारण अब कोई मेरा कुछ नहीं विगार पाएगा साधान हो जाओ मनुस्तियो दिलरुबा आ रहा है सबको मा डालूँगा अरे ये तो दिलरुबा है सबको मा डालूँगा मुझ पर हंसते हो मुर्खो बचाओ कहा भागते हो मगर मच्छो कहा भागते हो मच्छो किसी को नहीं छोड़ूँगा भागो वालना दिलरुबा राक्षस मा डालेगा नगर के सैनिकों ने रुका दिलरुबा का रास्ता रुख जा दुस्त राक्षस हमला करो इस पर अपना ये अर्मान भी पूरा कर लो अरे इस पर तो किसी भी हंत्यार का असर नहीं हो रहा तुम लोगों ने अपना अर्मान पूरा कर दिया अब मैं अपना पूरा करता हूँ सब को मा डालूँगा किसी को भी नहीं बख्षूँगा धड़ा ध़ा कुछी देर में नगर को समसान बना डाला दिल्रुबा ने अब को ही नहीं हसेगा दिल्रुबा के नाम पर दिल्रुबा का नाम भै और अतंग का परेयाई बनेगा अब बारी है विसालगट की यहां के लोगों ने मेरी बहुत खिल्दी उड़ाई थी अब मैं उन सब की गिल्ली उड़ाऊंगा परतु यह क्या पुरा विसालगट सुनसान क्यों पड़ा है कहां गये सब मनुस्य कहीं मेरे आने के डर से कहीं मेरे आने के डर से घरे में तो नहीं छिप गए इनके घरों को तोड़ डालता हूँ खुद ही बाहर निकल आएंगे परतु यह क्या यह सबी मकान तो खाली है आखिर कहां गये सबी मनुस्य दिल्लिवा तो दिखाई दिल्लिवा को दिखाई थी वो बढ़िया इस बुढ़िया से पूस्ता हूँ अरियो बुढ़िया इस नगर के सारे लोग कहां गये बुढ़िया ने बिना पूछे दिल्लिवा को सारा खिसक बयान कर दिया तो तू क्यों नहीं गई सोने के लीदने ने अरे नास पीटे कलमो है करम जले कुलच्छने छिछोरे पाजे नीच कमी ने मुझे गठिया करो गए मेरी टागी सीधे नहीं होती मुझे मजा करता है तेरी तो बक बक दिल्लुबा की ओर देखते ही बुढ़िया की हवा संठ हो गई पुई हुले पंगा गठिया की मारी बुढ़िया इस रप्तार से भागी कि अधी भोड़िया की दौर में भागती तो पहला अस्तान प्राप्त करती अरी मुरी मैयारी रक्षस्वा आई गए वा बचा लो हमको मैं चला तबोवन में सभी मनुस्य का सफाया करने तबोवन से कुछी दूरी पर डाकु छरपपा सिंग के अड़े पर खाओ खाओ और खाओ मेरे प्यारे भाईया अरे ओ तामबा भाईया गरिये ओ मेवे वाले खेड तो लेकर आ ढकार वाह अत्यन स्वादिश्ट भोजन है अरे कमबक्तो मुझे भी तो कुछ खिलाओ जाने कबसे भूका प्यासा इस मुस्टंडे गठे को ढो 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 रहा हूँ तू ये घांस खावे मैंने खेड में पूरी बोतर जमाल भोटा उड़ेल दिया है सतार इसे खाते ही गठा यहां सोने के बाढ़ ला देगा साबास तामबा ये लो भाईया मेवे वाली खेड खा लेना हाँ हम लोग बाहर इंदिजार करते हैं बाहर क्यों भाईया खेड खाते देखने से नजन लग जाती है अवे यहां का महोल भीगरने वाला है गठे ले बाकिलाल ये मेवे वाले खेड तू खा ले तुझे बहुत भूख लगी थे ना सच्ची तुम कितने अच्छे हो मैं वेवजा ही तुम्हे कोश रहा था नम नम यम यम वाली ये खेड तो अत्यान स्वादिष्ट है सुरूप सुरूप वाल खा ले बेटा बाके खा ले मुझे इसमें केसर की खुसबू आ रही है जमाल धोटे की भी ये खीर खा कर मेरे पेट से आवाज क्यों आ रही है पुई है क्या मिला दिया था खीर में कमीनों मेरे कच्छे में कि स्वोट हो रहे हैं भाग बाके लाल जाड़ी के पीछे आज तेरे कच्छे की इज़द का सवाल है सतार लगता है खीर गदे की बजाए बाके लाल ने खाली है ये सारा माजरा रिस्यो की टोली और नमबर डिंग देख रहे थे यही वक्त है जब हम बाके लाल और गदे को डाकों से चुड़ा कर अपने कबजे में ले सकते हैं मैं अपने कविता से दाकों का ध्यान बटाता हूँ आप लोग बाके लाल अरगदे को देखिए नमस्कार बंदुजनो हम आप सब का अपनी कविताओं से मनोरंजन करने आये हैं तो आप सब की खित्मत से तो आप सब की खित्मत में पेस है तेरी मेरी बिलकुल ताजा तरिन कविता वो हसीना वो नेलं परी कर गई कैसे जादू गरी नींद इन आँखों से छेन ली दिल में बैचेनिया है भरी हरते में मेरे हैं दर्दे निर्त दर्दे तो गठिया का भी ओता है जोडो का दर्द, प्यार का दर्द प्यार कदर, दिन टूटने कदर, सर पोटने कदर, तुन्हें बताया नहीं तामबा, कि बसंती कभी इंतिजाम किया है, अबे, आखे खोलके देखो सरदाग, ये बसंती नहीं, बसंता है, आबी तो मैंने कभीता शुरु भी नहीं की, मैं तो गला साह्क कर रहा था, जब, वाल दूरा ने तो तो queens गांते रे पना ज़ांगे। अब जब हो ज्यर्वाख बूल तो इसके पएर के नीचे काच तो ढूँ और क्या चुल गया और तो तुझे भूने के जान भी नहीं बचियों मुझे कोई बात सब्देगे। हाम लोग तुम दोनों को ढोलेंगे चम चमा चम चमा चारे पंगा चारे आप लोग पीछे से पट्ड़ें जोर लगा के दौर दो देशी बर अरे कहा ले जा रहे हो कमभक्तो जुबा पे लगा लगा रे नमक इसक का है अरे सरदार वो देखो रीचियों की टोली गदे और भाकिलाल को लेकर भाग रही है ओ ये सारी चाल थी ये सारी चाल थी हम लोगों का ध्यान बटाने की तामबा घोडे तयार करो पीछा करो उनका बचने जाने ना पाए उधर भाकिलाल की खोज में सदल बल जंगल में पहुँचे सदल बल जंगल में पहुँचे राजा विक्रम सी का सामना हो गया जादुगर गलाटा गुरू से तो अपने नापाक मनसूब में कभी कम्याब नहीं हो पाएगा दोस्ट जादुगर सैनी को आगे बढ़ो पकर लो इस दुष्ट को अच्छा हुआ मुच्छड कि तु अपने पूरी सेना और दर्वालियों के साथ ही यहां आ गया वैसे भी तेरे पास ही आ रहा था अब तेरी मायावी गद्द अब मेरी मायावी गद्दा तुम सबको परलोग पहुँचा देगी इसी बात पर बोलो राम नाम सत्य है हाँ धाँ हाई धाँ हाई देख लिया अपनी सेना का हाल अब तेरी बारी है बाकिलाल का दिमाग घोड़े की तरह दोड़ रहा था अगर ये सारे डिसी मुझे पकड़ कर ले गए तो इन्हें पता चल गया कि गद्दा सोने के लिए नहीं देता तो तो मुझे ये सारे के सारे स्राब देकर ना जाने क्या बना देंगे इन सबसे पीछा छुडाना ही होगा वाह सोच गई युक्ती मेरे पेट में फिर से गड़ बड़ सुरू हो गई है रिसीवरो किरपया मुझे नीचे उतारो अगर हम लोगों ने तुझे उतारा तो तो गधे के सार भाग जाएगा हम तुमारी बातों में नहीं आने वाले सोच लो रिसीवरो मैं और नहीं रोख सकता मैं आप सब के उपर ही कर दूँगा उतारो इस नराधाम को कहीं सही में हम लोगों पर ही रा कर दे मैं बस यों गया और यों नहीं आया भागने की कोशिस मत करना बाके लाल अन्य था हम सब स्राप देकर तुझे टिंडा बना देंगे भाग ले बेटा बाके यहीं मौका है दुर्की हो दे अरे ये तो भाकेलाल है हर बार मेरे हांस से निकल जाता है पर इस पार नहीं छोड़ूँगा ऐसी जप्पी दूँगा कि कचुमर दिकल जाएगा पीछे लग लेता हूं इसके बाकेलाल को जाड़ी के पीछे गए हुए बहुत वक्त हो गया कहीं भाग तो नहीं गया हाँ ना ही आवाज आ रही है और ना ही बद्वो तुम जांक कर देखो ना जाड़ी के पीछे रिसी तुम जांक कर देखो ना जाड़ी के पीछे रिसी पपी पॉँचारे ची ची मेरे लिए यही देखना बागी बचा है तो भी क्यों नहीं देख लेते पंगाचारे भड़कते क्यों है मैं ही देख लेता हूँ अरे बाके लाल यहां नहीं है हमें मुर्ख बना कर भाग क्या हो जल्दी दोड़ो ज्यादा दूर नहीं किया होगा अबी अपने धोती उठा कर दोड़ो रिसीवर क्या पेरों में फसकर खुलना जाए चडपा सिंग भी पीछे नहीं था चडपा सिंग भी पीछे नहीं था सर्दार ये तो वही रिसी है जो गधे और बाकिलाल को लेकर भागे थे हाँ प्रन्तु लगता है बाकिलाल इनको भी चक्मा दे गया इनके पीछे लग जाओ पिसालगर्ट के नागरिक भी पीछे नहीं थे इतनी देल से धून रहे हैं अभी तक बाकिलाल नहीं मिला प्रन्तु अच्छा हुआ मुझे तुम लोग मिल गए हाँ अब कोई नहीं बचने वाला मेरे हाँदों से अरे वापरे ये तो राक्षस है हाँ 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 सब को मा डालूगा कोई नहीं बचेगा धा आ भागो बचाओ जा मेरे मैयावी गंदा कर दे दुस्मन का काम दमाम फोर दे मुच्छर की खोपड़ी नहीं मुझे बचाओ कहाँ मेरे प्यारे बांकू बाकेला जादा दूर नहीं था ठोकर लग गई धड़ां मेरा प्यारा बांकू आ गया ये क्या हो दिया है नहीं ये क्या हो रहा है मेरे मैयावी गंदा कहां गायव हो गई हाँ बताते हैं बच्चा आज हमारा प्रतिसुत पूरा हो गया बहुत समय पहली की बात है अरे ये तो गधा देव है भक्तों ने मेरा और मेरे छोटे भाई गधा देव का मंदिर बनवाया क्योंकि मैं बड़ा था इसलिए मुझे बड़ा मंदिर मिला और वो छोटा था इसलिए उसे छोटा मंदिर मिला फ्रेंटि हूँ मन ही मन मुझे से इश्ड़ा करने लगा मैं अत्यां सक्की साली हूँ और मुझे मिला ये छोटा मंदिर और मेरे भाई को भक्तों ने दे लिया बड़ा मंदिर इस घोर अपान का बदला मैं बढ़के गधा देव से ही लेकर रहूँगा एक दिन देवराज इंद्र ने सभी देवताओं को अपसरा का नेते देखने के लिए स्वर्ग बूलाया मैं भी सदर्द कर पहुँचा करते मस्किल जीना हो इसके कमीना आईए गधा देव स्वागत है आपका किर्पे आसन ग्रहन करें मेरे बगर में बैठे बड़े भाईया वाह अपसराइ मुझे पर अवसे मुईत हो जाएंगी प्रतु मैं बैठी रहा था कि मेरे दुस्ट छोटे भाई ने मेरे आसन के नीचे फुगगा रख दिया और जैसे हैं मैं बैठा पुईं एक ही होंदिस भरे दर्बार में मेरे इज़त दूट गई सभी मुझे पर हसने लगे अब सराइ भी हसने लगी क्या फटा गधा देव दोती तो नहीं पढ़ गई इतनी घोर बेजे थी और मैंने क्रोध में अपने छोटे भाई को स्राब दे डाला छोटे तुने अपने सक्ती के घमन में चूरो कर भरी सभा में अपने बड़े भाई का आपमान किया जा मैं तुझे साब देता हूँ कि जिस सक्ती पर तुझे इतना अभिमान है वो मेरी सक्ति के सामने छिन पड़ जाएगी जब भी तु अपने वर्दान से किसी को गदाधारी बनाएगा तब कोई मेरी सक्ति गदे को धारन कर बनेगा गदाधारी और जैसे ही तेरे गदा मेरे गदे के सामने पड़ेगा वो अपने सकती खोकार बिलीन हो जाएगा इसलिए जब गलाटा गुरू बना गधाधारी तो बाकेलाल बना गधाधारी और जैसे ही मेरे सकती गधे को उठा हुए बाकेलाल जादुगर के सामने आया स्राप के कारण मैं आभी गधागायब हो गया अच्छा भाई हुन अप्पा चलते हैं गया बेडगर सत्ते नास अगर मुझे पता होता कि जादुगर मुझ्छर की खोपड़ी पोड़े आ रहा है तो मैं इतनी जहमत क्यों उठाता इस कमभक बाकेलाल की वज़ा से मेरे सारे मनसुबे बरबाद हो गए मैं उसे नहीं छोड़ूगा बाकेलाल जन्दी कर मेरे लीड इसके मुझ पर मार बाकेलाल ने गधे के लीड गलाटा गुरों के मुझ पर दे मारी अरे ये तो सो गया बाकेलाल मैंने कहा था ना कि मैं सोने के लीड देता हूँ मेरे नीद यदि किसी के मुझ पर मल दो तो वो सारी उम्र सोता रहेगा तबी वहाँ पहुचा राक्षस जप्पी पाई बूहुहुहु चड़ी में और लीद में चड़ी में और लीद भी नहीं है अब तु मुझसे नहीं बच पाएगा बोधी वाले अब तो तुझे जप्पी दे कर ही रहूँगा अले बापरे राक्षस गदे के बच्चे फटा फट लीद कर दे मैं इसके मुझ पर मल दो बाकेलाग मेरा धारक सिर्फ एक बार ही मेरे सक्टी का उपयोग कर सकता है जो तुने कर लिया अब मैं चला बेड़ा गर्क बाकेलाग के पीछे पढ़े रिसी गन भी उसी ओर आ रहे थे उदर से कुछ अवाजे आ रही है लगता है बाकेलाग उधर ही गया है ठक रिसी पौँ अचारे को लगी पत्थर से ठोकर और रिसी पौँ अचारे वीमान बन गए अरे ये क्या उड़ने वाला रिसी रिसी पपपी पहुंद अचा रहे हैं ये रिसी चोच निकालकर मेरी योग क्यों आ रहा है चुम्मा हाई ये क्या हो गया चोच वाले रिसी ने मेरा चुम्मा ने लिया लोट गई राक्षस की ज़द आ हाई मेरे मिल तू किसी रिसी की पपी से होने थी अच्छा वाई होना पर चलने पहें हैंगे या हम भरस्ट हो गए परन्तू मुसीबते अभी टर्ली नहीं थी ही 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 ह सब को मा डालेगा दिलुबा, मा केलाल, हुन सर्दा की हूँ, यही वक्त था, जब रेशियों का पीछा करते डाकों भी वहाँ वोजे, सर्दार जाड़ी के उस पार बहुत भीर दिखती है, लगता है गदा वही है, तो फिर देर कैसी, चलो, प्रहतू छड़ापपा सिंग के साथ भी वही हुआ, पुई, अबे, ये क्या हो दिया है, हैं, ये क्या, एक और उड़ता हुआ मनुस्ते, आ, लेली दुलुबा की, लेली दुलुबा की जान, आप ये कैसे हो सकता है, ये तो राम लीला की नौटंकी वाली तरवार है, जब भगवान सीव से, मुझे पता चला कि मेरी मिर्टु, हथियार से होने ही लिखी है, तो मैंने उसे ये वरदान मांगा, कि मेरी मिर्टु किसी भी असने हथियार से ना हो, बलकि नौटंकियों में इस्तमाल होने वाले नकली हथियार से हो, मैंने सोचा कि राक्षस को सामने देखकर भला कौन मुर्ख, उस पर नकली तरवार से हमला करेगा, परन तो मुझे क्या पता था, कि मेरा आंथ ऐसे ही होगा, अच्छा भाई, लोगों अप्पा भी चलते पेहें गया हिच्छ, इसी बात पर बोलो, राम नाम, मुर्दा साला, भाई वाह, सारे खत्रे डल गए, बाके दे पुच्ची, दुसित कर दिया, महराज, कभी तो लिहाज कर दिया किजिए, बाके अभी निर्वस्त रहे, इसी के साल, ये कहारी समात्री, मिलेंगे आपसे एक और नए कोलिक्स में, तब तक करिए बाए, और हाँ, इस वीडियो में थोड़ा सा, बाहर की भी आवाजे थोड़ी सी आ रही है, तो इसके लिए सॉरी, और मैं ये सब वीडियो जो है, बहुत जल्दी जल्दी रिकोर्ड कर रहा हूँ, और चुकि मैं अभी अपने घर आया हूँ, इसलिए थोड़ी बहुत बच्चों की आवाजे आ रही हैं, और बच्चे सब भी छुटी में हैं, और अभी कोरोना का माला पढ़ता जा रहा है, तो प्लेज, आप इसको इग्नोर करके इस वीडियो को लाइक करेंगे, और जहां जरूत होगे, वहाँ सियर करेंगे, ठैंस पर वाचिंग में वीडियोज,